तो सहित बताई जा रही है आठ काभ्यों में प्रत्य काभ्य को पहले पढ़ते हैं फिर जिस काभ्य का नंबर है उसका अर्थ समझेंगे सभी एक साथ पढ़ें सारदूल भी क्रिडित छंद कहलाता है जो मंगलाश्टक का छंद होता है नस्नेहाच्षरणं प्रयांति भगवन पादद्वयं ते प्रजा हेतोस्तत्र विचेत्र दुखनिचयह संसार घोरार्डवह अत्यंतस्फुरदुग्र रश्मिनिकर व्याकिर्डभू मंडलो ग्रैश महकारयतिंदुपादसलिला छायानुरागम्रविह कृध्धाशीर विषदस्ट दुर्जय विषज्वालावली विक्रमो विद्याभेसज मंत्रतो यहवनैर याते प्रशान तिम्यथा तदवत्ये चरणारुणाम् भुज युगस्तुत्रोन्मुखानाम् निनाम् विनाहकाय विनायकाष्च सहसाः शाम्यंत्यहो विस्मयह संतप्तोत्तमकांचनक्षितिधरः श्रीस्परधिगो रध्युते पुन्साम्त्वच्चरण प्रणामकरणात पीडाह प्रयांतिक्षयम् उद्यद भास्कर विस्फुरत कर्शत व्यागातुनेस्कासिता नानादेहि विलोच नद्युतिहरा शीग्रम्यथान् त्रैलोकेश्वर भंगलब्ध विजयादत्यंतर ओद्रात्मकां नानाजन्मशतांतरेसुपुरतो जीवस्यसंसारेणः कोवाप्रस्खलतिहकेन विधिन कालोग्रदावानलान् नस्याचेत्तवपादपद्मयोगलस्तुत्यापगावारणं लोकालोक निरंतरप्रवितत ज्यानैक मूर्ते विभो नानारत्न पिनद्ध दंडरुचिर स्वेतातपत्रत्रय त्वत्पादद्वयपूतगीतरवतः शीग्रम्द्रवंत्यामयाः दर्पाद्मात्म्रगेंद्रभीमनेनदाः वन्यायता कुंजराः दिव्यस्त्रीनैनाभिराम विपुल स्रीमेरुचूडामडे भास्वदबाल दिवाकर अध्युतिहर प्राडिष्टभामंडल अव्यावाधमचिंत्यसारमतुलं त्यक्तोपमं शाश्वतं सौक्यम्त्वच्चरडारविंद युगला स्तुत्यईवसं प्राप्यते यावन्योदयते प्रभापरिकरह स्रीभास्करो भास्यंस तावद्धारयतिहपंकजवनं नेद्रातिभारस्रमं यावत्वच्चरणद्वयस्यभगवन नस्यात्प्रसादोदयस् तावजीवनिकायेशवहति प्राएडपापम्महत् त्वत्पादपद्मास्रयात् संप्राप्ताह प्रतिवीतलेशुबह वह शांत्यर्थिनह प्राणिनह कारुण्यान्मम भाक्तिकस्यच विभो द्रष्टिम् प्रसन्नाम कुरू त्वत्पादद्वयदैवतस्यगदतः शांत्यष्टकम भक्तितः ये शांतिनाथ भगवान की आठ छंदों में इस्तुति की गई आचरे पुझबाद महराज के द्वारा और ये इस्तुति बताया जाता है कि एक बार उनकी आखों में कुछ ऐसा रोग हो गया था कारण से उन्हें दिखना बंद हो गया था तो भगवान शांतिनाथ की इसी इस्तुति की माद्यम से उन्होंने अपने रोग को ठीक करके ये इस्तुति लिखी थी कि सुन रहे हो कि क्या करना है तुमको